हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरिट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफ्टेट जानें सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ सेथाबाद में धरना खत्म करने के अल्टीमेटर में सिर्फ एक घंटा बाकी सिक्यरिटी फोर्सेज ने धरना खत्म कराने की तयारियां तेज कर दी रास्ते खारदार तारे लगाकर सील फैसाबाद इंटरचेंज के अत्राफ पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी तायनात धरने में जाने वाले कई अफराद को ग्रिफतार कर लिया गया धरना खत्म करने के लिए पुलिस की जानिब से लाउड स्पीकर पर एलानात मैं उमीद करता हूं कि ये हमें किसी आपरेशन की आपशन को एक्सराइज करने पे मजबूर नहीं करेंगे और हम बाइज़त तोर पे इन से बातचीत करके इस मसले को हल करने में जरूर कामयाब हो जाएंगे स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट के मताबिक मुझाहिरीन के पास दस से बारा हत्यार मौजूद है शुरका ने अपने पास पत्थर भी जमा किये हुए है डेप्टी कमिश्टर का इस्लामबाद हाई कोट में इंकशा कहते हैं मुझाहिरीन की तादाद अठारा सौ से दो हजार है आपरेशन किया गया तो तीन से चार घंटों में मुकमल कर लिया जाएगा पुरम तरीका हो या ताकत का इस्तेमाल फैजबाद इंटरचेंज को खाली कराया जाए इसलामबाद हाई कोट ने इंतजामिया को कल सुब दस बज़े तक का वक दे दिया जस्टिस चौकत सदीकी ने रिमाक्स दिये के दस दिन से शेहर की इंतजामिया ने तमाश शाइकवा किरदार अदा किया और अपने इखतियारात इस्तेमाल करने में नाकाम रहे इस्थारे राय की आसादी का मतलब नहीं के पूरे शेहर के हुकूक सलब कर लें जरूरत पढ़ने पर रेंजर्स और एफसी से भी मदद लेने की हिदायत दो दो तीर तीर किलिमीटर पेंद ले आना पड़ दो है तगस्ते बनने ना कहीं आ जा सकते हैं काफी दिनों से हम डिस्टार बें फैजाबाद में धरने से जुड़वा शेहरों में निजाम जिन्दगी दरहम बरहम ग्यारा दिनों से मेटरो बस और आहम शाहराओं की बंदी से शेहरी परेशान कहीं गाड़ियां रच में फसी हैं तो कहीं मीलों का सफर पैदल करने पर मजबूर बच्चों को स्कूल और मुलासमे पेशा अफराद को दफातर पहुंचने में शदीद मुश्किलार का सामना इंतखाबाद एक्ट 2017 का तर्मीमी बिल सैनिट से भी मनजूर तर्मीमी बिल वजीर कारून जाहिद हमिद ने पेश किया सैनिट से खताब में कहा के शिक 7B और 7C शामिल कर दी गए बिल के हवाले से मुझ पर बदनीयती का इल्जाम लगा कल एसम्बली में तफसीली बात हुई लेकिन रिपोर्टिंग ठीक नहीं हुई कहते हैं के अलहम्दलिल्ला मुसल्मान हूं कुछ गलत करने का सोच भी नहीं सकता कमिटी थी सब कमिटी थी हाउस में दोनों हाउस में साफ तरीके से ट्रांस्पेरन तरीके से पेश किया गया और इसमें कोई जो है कोई बदनीती नहीं थी हम सब मुसल्मान हैं नई हलका बंदियों से मुतलिफ आईनी तर्मीमी बिल सेनिट में पेश ना किया जा सका बिल की मन्जूरी के लिए दो तहाई अराकीन की मौजूदगी लाजिम एवान में सिर 58 अराकीन हाजिर थे वजीर कानून बिल आज सेनिट में पेश करना चाहते थे लेकिन हाजरी कम होने के बाइस ना कर सके बलोचिस्तान के लाके तुर्बत के करीब एफ सी का आउपरेशन पंद्रह अफराद के कतल में मुलविस बी एल एफ का कमांडर यूनस तवकली मारा किया आईस प्यार के मताब एक देशत कर्दों ने फॉर्सिस पर फारिंग की हलाक देशत कर्द फॉर्सिस के रास्ते में बारूदी सुरंगे बिचाने में भी मुलविस था यूनस तवकली का शुमार बी एल एफ के आठ सरकरदा कमांडरों में होता था मशरकी सरहत पर खत्राद से निमटने की तैयारियों से गाफिल नहीं रह सकते तैयारियों में कमी नहीं आने चाहिए आर्मी चीफ जेनरल कमर जाविद बाजवा की रावल पिंडी कोर के हेड कोर्टर के दोरे पर गुफ्तगू आर्मी चीफ को कंट्रोल लाइन की सुछते हाल पर तफसीली ब्रिफिंग आपरेशनल तैयारियों से आगाह किया गया आर्मी चीफ से अवगान अमूर पर चीन के खुसूसी अलची के मुलाकात पार्क अवगान बॉर्डर मैनेजमेंट और इलाकाई सलामती पर बाच चीफ भारत की जानिब से लाइन ओफ कर्ट्रोल की खिलाफ वर्थियां भारती डेपटी हाई कमिशनर की दफ्तरे खार चातला भी एलो सी पर फाइरिंग के खिलाफ शदीद एहतजाच किया मुलक भर में ऑपरेशन अब्दुल फसाद के तहट कारवाईयां डेरा गाजिखान में रेंजिस के ऑपरेशन में टी टी पी के चार देशुदगर्ड गिरफतार खुदकार हत्यार और दस्ती बंग भी बरामन गिरफतार देशुदगर्ड खैबर पक्तून खौँ और पं अल्ला जल्द हमारी मुश्किलात खत्म करेंगा इन्शालला दोहजार अठारा में भी अवाम की खिद्मत करेंगे नमाज जुमा की अदाईगी के बाद नमाज शरीफ की गुफतकू साबक वजीर आसम लोगों से भी मिले कहते हैं कि प्रापगेंडे की सियासत नहीं अवा प्रापगेंडे की मजबूती के लिए पहले भी किरदार अदा किया और आएंदा भी करेंगे इमरान खान का MNA दावड कुंडी को पार्टी से निकालने का ऐलान चेर्मेन PTI का कहना है कि MNA दावड कुंडी जूट बोल रहा है अगर पार्टी में कोई गलत काम कर रहा है तो पार्टी में बताया जाए दावड कुंडी मीडिया पर चले जाते हैं दावर कुंडी वजिर्याला के खिलाफ भी बियानात दे रहा है डॉक्टर आसिम पीपल्स पार्टी कराची डिविजन के सदर के उहदे से सुवक्दोश कहते हैं कमर की मतवक्ख सरजुरी के बाइस फराइस अन्जाम नहीं दे सकते आराम का मौका दिया जाए बिलावल भुटो का डॉक्टर आसिम हुसेन को इलाज के बाद नई और अहम जिम्मेदारी देने का ऐलान पीटियाई का दो हजार अठारा के इंतखाबात में होलोग्राम टेक्नॉलोजी के इस्तमाल का फैसला मीलों दूर बैठा लीडर जलसे में नजर आएगा तरीक इंसाफ ने कामयाब तजर्बा भी कर लिया कप्तान को जल्ग होलोग्राम टेक्नॉलोजी से मतलिक ब्रेफिंग दी जाएगी सिंध पुलिस की वर्दी में छुपे 130 लुटेरों के नाम सामने आ गए जराइम पेशा काली भेडे, करप्शन, बदुनबानी और एगवा बराय तावान में भी मुल्विस लिख लिए 130 जबरी रिटाइट, 19 अफसर नौकरी से बरतरफ किसी से अम्तियाजी सलूक नहीं होगा इंस्पेक्टर जेनरल की अदालत में जमा रिपोर्ट में यकीन दिहानी लाल शेहबास कलंडर मजार धमाके का हम मुल्विस के मजाफाती अलाके से गिरफ़तार तफ्तीशी अफसर के मुल्विस बलुचिस्तान से मोटर साइकल पर कराची दाखल होते हुए हब नदी से गिरफ़तार किया गया एंटीएस में मुनी लॉंडरिंग और टेक्स चोरी का मौमला चांसलर कॉमसेट्स की एंटीएस के सरबरा को फौरी तोर पर काम से रोकने की हिदायत इरेक्टर कॉमसेट्स में मौमले की मुकमल इंकौरी करवाने का हुकम नदीएस के चेरमन बोर्ड आफ डारेक्टर्स कमेटी तश्कील थे साबग चेरमन डॉक्टर जुनेद जादी, हरून रशीद और साबिक बोर्ड मेंबर्स के खिलाफ इंक्वाईरी करने की हिदायत रावल पिंडी में कस्टम अदालत ने डॉक्टर जुनेद जैदी, डॉक्टर हारून रशीद और डॉक्टर शेरजादा समेथ 6 अफसरों को तलब कर रखा है कराची में पबलिक ट्रांस्पोर्ट का बुरा हाल शेह काईद की सड़कों पर रोज़ाना 1100 मोटर साइकलों का इजाफा होता है हर साल 49 लाख मोटर साइकलों का इजाफा लाहूर में स्मॉक का खात्मा बच्चों के स्कूलों के उकातिकार दोबारा आठ बजे कर दिये गए स्मॉक के बाए सरकारी और रीजी स्कूलों का वक्त एक घंटा आगे किया गया था मलके कोसार में बारिश और बर्फबारी के बाद सर्दी का जोर दरजा हरारत 6 डिग्री तक गिर गया ठंडी हवाएं चलने के बाद लोगों ने हीटर्स और अंगीटियां जलाना शुरू कर दी दिन भर सूरज भी बातलों से जहनका रहा शेहर काइद की फजाओं में भी खुनकी बढ़ गई कल कम से कम दरजा हरारत 15 डिग्री तक गिर सकता है मैं मौसमियाद की पेश गोई चितराल में आग ने पूरा बाजार चला दिया धरोज बाजार की सतर दुकारे और तीन घर जलकर खाकस्तर आग के शोले आसमान से पाते करते रहे इंतजामिया आग लगने की वजवात का खोज ना लगा सकी कराची के इलाके कश्मीर गोड वहर इमारत में आतिश रगी शोट सरक्ट के बाइस लगने वाली आग देखते ही देखते पूरे फ्लोर पर फैल गई बिल्डिंग में मौजूद लोगों ने छट पर जाकर अपनी जान बचाई फाइर बिर्गेट की दो गाड़ियों ने एक घंटे की जुदो जहत के बाद आग पर काबू पाया मौजब सरगर में थल जीप रैली जारी खातून ड्राइवर समेथ 80 से जाइड ड्राइवर हिस्सा ले रहे हैं कौलिफाइंग राउंड में नादर मकसी 3 किलो मीटर का फासला 1 मिनट 38 सेकंड में तेह करके सबसे आगे रहे मौलिटन में सबसे पहले आपको बताएं धरना खत्म करें वरना आउपरेशन होगा वजीर दाखला ने वासे कर दिया एसन अकबाल कहते हैं के मजबी जमात ने धरना खत्म ना किया तो अदालती हुकम पर अमल करेंगे अदालत में धरना खत्म करने के लिए कल सुब दस बज़े तक का टाइम दे रखा है आपको आहम खबर दे रहे हैं धरना खत्म करें वरना आपरेशन होगा वजीर दाखला ने वाज़े कर दिया इंतसामिया ने धरना खत्म करने के लिए रात दस बजे की डेड लाइन देती है खत्म नबूवत हल्फ नामे में तर्मीम के खिलाफ धरना जारी इसलामबाद हाई कोट का धरना खत्म कराने का हुकम मुझाहरीन ने अदालती हुकम को मानने से ही इनकार कर दिया हकूमत ने भी धरना खत्म कराने की तैयारियां कर ली जले इंतसामिया ने धरना काईदीन को सड़क खाली करने के लिए रात दस बजे की डेड लाइन दे दी डिप्टी कमिशनर और पुलिस हुकम ने सड़कें खाली ना करने की सुरत में आप्रेशन का इशारा भी दे दिया है वजीर दाखला एसन अकबाल भी सामने आए और काईदीन से धरना खत्म करने के लिए मुजाकरात की पेशकश कर दी जो हाई कोट ने हुकम दिया है उस पर एक लाव अबाइडिंग या कानून को मानने वाले शेरी की हैसियत में अमल करें और हम आपसे मुजाकरात करने के लिए तैयार है ताके आपके अगर कोई अभी भी तहफूजात है या आपको इशकाल है उसे दूर कर सकते हैं मैं फिर अपील करता हूँ और मैं अमीद करता हूँ कि इसलाबाद हाई कोट के फैसले पर अमल करेंगे और कोई कानून को मजीद अपने हाथ में नहीं लेंगे वगरना फिर हकूमत को वो एकदाम उठाना पड़ेगा जो के अदालत में उसे हुकम दिया वजीर दाखला का मानना था के पुराना हल्फनामा बहाल हो चुका अब तनाजा बेबनियाद है वजीर कानून जाएद हामिद साब ने तमाम पार्टियों से बात की और उस कानून को हमेशा के लिए मौसर कर दिया खत्म नबूवत के हवाले से कोई किसी किसी किसम के कानून में ना सुकम है ना कमी है बलके जो 2002 से कानून के अंदर एक कमी मौजूद थी उसको भी दूर किया जा चुका है और क्यामत तक के लिए ये मसला तैह हो चुका है पाकिस्तान के आईन में और कानून में लहाजा इस हवाले से किसी को तशद्द पे उकसाना या किसी को मिस गाइड करना मुनासिब नहीं है फैजाबाद के गिर्द पुलीस और एफसी की भारी नफरी को समान और आंसु गैस के शेल देकर तैयार कर दिया गया है धरने के शुरका को खुले होटलों में पना लेने से रोकने के लिए अतराफ का इलाका भी खाली करा लिया गया है फैजाबाद के टरांसपोर्ट अडॉचों को भी खाली करवा दिया गया है रेंजर जहलकार स्टेड की दूसी लाइन पर होँगे डिप्टिक कमिशनर इसलामबाद की रिपोर्ट में बताया गया है कि धरने वालों ने भी पत्थर जमा कर लिये हैं जो मुम्कना पुलीस के आपरेशन में इस्तमाल किये जा सकते हैं नई मसगर एक्सप्रेस न्यूज इसलामबाद इसलामबाद हाई कोट ने फैज़ाबाद में धरना कल तक खत्म कराने का हुकम दिया है धरना खत्म कराने के लिए रेंजर्स और एफसी की मदद ली जाएगी अदालत ने कहा है कि इंतजामिया ने दस डोज क्रिकेट के तमाशाई का किरतार अदा किया तफसीलात बताएंगे जैगम नक्वी इसलामबाद हाई कोट ने हफ़ते की सुब दस बज़े तक धरना खत्म कराने का हुकम दे दिया अदालत का कहना है कि पुर अम तरीका या ताकत का इस्तेमाल जैसे भी हो फैज़ाबाद को मुजाहिरीन से खाली कराया जाए इसलामबाद हाई कोट में धरने के खिलाफ शहरी की दर्खास की समात हुई डेपरिटी कमिशनर इसलामबाद कैप्टन रिटाइड मुश्टाक और डी आई जी आपरेशन हाई कोट में पेश हुए जस्स चौकत अजीज सदीकी ने रिमार्क्स दिये के धरने के खात्मे के लिए जलेई इंतजामिया अपने इक्तियारात इस्तेमाल करे डी सी इसलामबाद ने अदालत को बताया कि मुजाहिरीन के पास पत्थर और दस से बारा हत्यार हैं धरने में अठारा सौ से दो हजार अफराद शामिल हैं आपरेशन में तीन से चार घंटे लगेंगे अंधेरे में आपरेशन से नुकसान हो सकता है डेपटी टॉनि जेरल ने कहा कि लहौर में होने वाले एक ऐसे ही वाके का खुम्याजा पुलिस और इंतजामिया भुगत रही है जिस पर जिस्टिस चौकत सदीकी ने रिमाक्स दिये कि इंतजामिया मक्षड में से बाल की तरहा निकलना चाहती है लेकिन अदालत फिर भी मौामला अपने सर लेने को तयार है अदालत ने तहरीरी हुकम में कहा कि जिल्ए इंतजामिया अपने अख्तियारात के इस्तेमाल में नाकाम रही धरना खत्म कराने के लिए रेंजर्जर्स और एफसी के जरिए आपरेशन किया जाए धरनों और मुझाहिरों के लिए डिमॉकरसी और स्पीच कॉर्णर मुख्तस किया गया है जैगम नकवी एक्षप्रेस न्यूज इसलाम अबार सैलिट ने भी खत्मे नबुवत से मुतालिक हल्फ नामे को पुरानी शकल में बहाल करने की मनजूरी दे दी है जिसके बाद एहमदी, कादियानी, लहौरी ग्रूपों की आइन में दी कई हैसियत बहाल रहेगी वजीर कानून जाहिद हामिद कहते हैं कि अलहमदुल्ला मुसल्मान हूं कुछ गलत करने का सोच भी नहीं सकता एहवान बाला के हंगामा खेज अजलास का एहवाल हमें बताएंगे शैर्यार खान कौमी एसेंबली के बाद सैनिट ने भी कत्म नववत हलफ नामे बहल करने की मनजूरी दे दी इलेक्शन एक्ट 2017 में मजीद तर्मीम कबिल वफाकी वजीर कानून ZAHID हमिद ने पेश किया जिसे एहवान ने मुतockा पर पर मनजूर कर लिया वजीर कानून ZAHID हमिद ने अपने उपर लगने ओले लगने वाले लिजामात की वज़ाद कर दी डिप्टी चेर्में सैनिट अब्दिलगफूर हैदरी का कहना था तज़्दीक सब्द कर दी है। सारी धरने पर हकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया। असलाम अबाद। वो खत्म होने जा रही है और ये अब आखरी घंटा चल रहा है। इस वक्त जिली इंतजामिया और पुलिस की तयायों के हवाले से कुछ सूरते हाल ये है के पुलिस एफसी और रेंजर्स की बड़ी तादाद यहां पर मौझूद है। पुलिस हलकारों को किट्स फराहम कर दी गई हैं एंटिरॉइट किट्स उनके पास उन्हें फराहम कर दी गई हैं। के लावा अंसुगैस के शेल उन्हें फराहम कर दी गए हैं और जो रेंजर्स की गाड़ियां हैं रेंजर्स भी बिलकुल अलर्ट खड़ी हुई हैं लेकिन वो सेकंड लाइन आफ डिफेंस जिसे आप कह सकते हैं सेकंड लेयर पे वो लोग तानात हैं। धरने को जाने वाले तमाम रास्ते इस वक्ता सील किये जा चुके हैं। प्लिस की नफरी बढ़ा दी गई है, FCL कार मौझूद हैं, पंजाब पुलिस के लोग मौझूद हैं, अजाद किश्मीरी पुलिस की नफरी यहां पर तायनात है, सब कोई शिफ्टों में यहां पर तायनात किया रहा है, अंसु गैस के शेल बड़ी तादात में इनको फ्र साइडों पर इस वक्ता पुलिस ताइनात कर दी गई है जो रावल पिंडी वाली साइड है वहां पर भी पंजाब पुलिस ताइनात है इसलमबाद वाली साइड पर इसलमबाद पुलिस हो दीगर जो लाइनफोर्समेंट एजन्सिस है के अहलकार ताइनात है स्कूरिटी फोर्सी के तैयारियां मुकमल, खारदार तारों से रास्ते सील कर दिये गए, नहीं मसखर, आप हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका फैसबाद इंटिर्चेंज पर मजभी जमातों के धरने से जुड़वा शेरों में निजाम जिन्दगी दरहम बरहम है, अदालती एहकमात के बावजूद धरना खत्म हुआ न शेहरियों की मुश्किलात कम हुई, मुझाहिरीन के नुमाइंदा वफ्द के साथ पुलीस के मु शाकरात बे नतीजा रहे, मजभी जमातों का धरना ग्यार्वे रोज भी जारी, खत्मे नबूत हल्प नामे में तर्मीम के खिलाब, मजभी जमातों के धरने से जुड़वा शेरों में सरगर्मिया मफ्लूज हैं, एहम शाराओं की बंदे से सडकों पर गाड़ियों का हज तो कहीं मीलो पैदल सफर करने पर मजबूर हैं, वफाकी दारुल हकूमत आने और जाने के बेशतर रास्ते बंद होने के बाइस, अवाम की जिन्दगी अजीरन बन चुकी है, पैदल जा रहों है, क्या पता कहा से गाड़ी मिलती है, क्या नहीं होता है, हर रोज हुआर होत इसलामबाद एकस्प्रेस बेकी बंदिश से ट्रैफिक मतबादल सड़कों पर मोड़ी जा रही है, इसलामबाद ट्रैफिक पुलिस के नाकिस इंतजमात के बाइस, मेंटो का सफर घेंटों में तैह हो रहा है, मुझाहरीन मतालबाद की मनजूरी तक किसी तरह भी धरना ख आहम खबर देंगे आपको तुर्बत में पंदरा अफराद के कतल में मुलविस बी-ल-फ का कमांडर मारा गया, एफ्टी बलोचिस्तां का गाउं एलंद अब्दुरह्मान में आपरेशन, फोर्सिस के पहुचते ही देशत गर्दों ने फाइरिंग कर दी, बी-ल-फ का कमां आपको तुर्बत में मारा गया, एफ्टी बलोचिस्तां ने तुर्बत के इलाके अलनदर के करीब अब्दुरह्मान गाउं में देशत गर्दों के खिलाफ इंटेलिजन्स बन्याद पर आपरेशन किया, सिक्योरिटी एहलकारों के महासरा करने पर देशत गर्दों ने फा आईस पियार के मताबिक यूनस तुकली पंदरा अफराद के कतल के इलावा, बारूदी सुरंगे बिचाने, एफसी पर हमलो, बी एनिम के बानी मेंबर रहमतुल्ला समेट कई शेहरियों के कतल में मलविस था, एहमद मनसूर, एक्सप्रेस नियूज, इसलामबाद एक और हम खबर देंगे आपको कानून का शिकंजा सख तुर्बत वाके में मलविस दो मजीद इनसानी समगलर गिरिफतार, एफ़ाई ये गुज्रावाला और पुलिस ने ये कारवाई की है, डेप्री डिरेक्टर एफ़ाई के मताबिक मुल्जिमों में घुलाम रबानी और आबिद हुसैन शामिल है, एफ़ाई ये गुज्रावाला और पुलिस ने जाम के चट्था में ये कारवाई की है, जहांसे ये गिरिफतारी आमल में आई है, मुल्जिमों में हुलाम रबानी और आबिद हुसैन शामिल है, डेपुटी डिरेक्टर एफ़ाई ये का ऐस कानून का शिकंजा मजीद सक तुर्बत वाकिम मुलविस, दो मजीद इनसानी समगलर गिरिफतार कर लिए गए हैं प्रक चले की आमल में है, मुल्जिमों में है की बाहिए जग्यों में हैं